अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं Zainab Gondal और आज हम बात करेंगे intermittent fasting के डाइट प्लान के बारे में। intermittent fasting क्या है, किसने करना है, कौन-कौन कर सकता है, इस सब पे मैंने एक वीडियो पहले बनाई है, आप उसको देख सकते हैं। इसमें हम सिर्फ इसका डाइट प्लान डिस्कस करेंगे और वो विंडो जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो होगी हमारी 16 to 8 hours. Eat most of your foods during your day time. जो जितना भी आपने खाना है, जो आपका डाइट प्लान है वो सारा दिन में खाएं। उस टाइम पे हमारा मेटाबॉलिज्म जो होता है वो फास्ट होता है, उसको डाइजेस्ट करने की जो कैपेसिटी हमारी बॉडी में होती है वो स्ट्रांग होती है। हमें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती हमारी बॉडी को कि वो उसको लूज़ करे और फिर हमें हेल्प करे उसको यूटिलाइज़ करने में, बॉडी से निकालने में। बॉडी से निकालना बहुत आसान हो जाता है अगर हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो फास्ट हो तो। जो डाइट प्लान हम डिस्कस करेंगे ये हम सुबह एट ओ क्लॉक से स्टार्ट करेंगे। आप इसको अपनी रूटीन के मुताबिक ये आठ घंटे, कोई भी आठ घंटे सेट कर सकते हैं। सुबह उठते ही सबसे पहले हमारा जो प्लान है उसके अकॉर्डिंग आपने फैनल सीड्स लेने हैं। खाने के खा नहीं सकते हम, लेकिन हम पी तो सकते हैं। बाकी जो सिक्सटीन आवर्स हैं उनमें हम पी कुछ भी सकते हैं। वो फैनल सीड्स हो सकते हैं, वो कोई भी ग्रीन टी हो सकती है, सिनेमन टी हो सकती है, ज़ीरा टी हो सकती है, कोई भी जो हमारी न्यूट्रास्यूटिकल्स हैं उनको हम कंज्यूम कर सकते हैं। इस टाइम हम लेंगे fennel tea. Fennel seeds drink बनाने के लिए एक लीटर पानी लें, उसमें दो चम्मच भर के टेबल स्पून्स जो है वो फैनल के डालें, यानी कि सौंफ के डालें और उसको कवर करके लिड से बॉईल होने दें। जब अच्छी तरह बॉईल हो जाए और उसका एक पानी का कलर चेंज हो जाए तो उसको चूल्हे से उतार के रख दें और उसको कवर रहने दें। जब वो नीम गर्म हो जाए, एक ग्लास सुबह आठ बजे उसका कंज्यूम करें। बाकी पूरे दिन में टाइम टू टाइम आप कंज्यूम करते चले जाएं। इसका फ़ायदा ये होगा, हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देगा, हमारी बॉडी से जितने भी फैट्स होंगे उनको निकलने में हेल्प करेगा, उनके लिए बहुत आसानी करेगा, हमारे मेटाबॉलिज्म को सुबह सुबह एक बहुत अच्छा बूस्ट देगा। हम पूरे दिन में जो भी खाएंगे वो उसको weight loss करने में, बॉडी से उस खाने को निकालने में हेल्प आउट करेगा। उसके बाद आधे घंटे या 45 मिनट्स के बाद अपना ब्रेकफास्ट लें। मैं बहुत सारे लोगों को जब ओट्स रिकमेंड करती हूँ तो वो आगे से कहते हैं कि हमें दूध वाले ओट्स या पानी में ओट्स नहीं पसंद, हमें सालन के साथ या खजूर के साथ, शहद के साथ मीठे हो जाते हैं, हमें उसका मज़ा नहीं आता। तो मैं आज आपके साथ एक सिंपल सी उसकी भी रेसिपी शेयर करती हूँ, आप उसको ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वो कैसी लगी। सबसे पहले उसके लिए एक स्पून ऑयल एक नॉन स्टिक पैन में डाल लें, जिसमें अपनी मर्ज़ी के spices, green chilli, red chilli, coriander powder, turmeric, उसके साथ सूखा धनिया, ज़ीरा, इलायची, दालचीनी, आप सब डाल के उसको अच्छी तरह से भून लें।
उसके बाद उसमें चॉप्ड अनियंस डालें और उसको थोड़ा सा सॉटे कर लें। उसके बाद उसके अंदर अपनी फेवरेट सब्जियां डालें। सब्जियों में आप गाजर ले सकते हैं, कैबेज ले सकते हैं, गोभी हो सकती है, बंद गोभी हो सकती है, शिमला मिर्च हो सकती है, मटर हो सकते हैं, चने हो सकते हैं, लोबिया हो सकता है, पालक हो सकती है। आपकी मर्ज़ी का कोई भी जो वेजिटेबल है वो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपको अंडा लेना साथ पसंद है तो आप अंडा डाल के उसको फ़ौरन मिक्स कर दें ताकि वो आपकी एक सब्जियों के साथ अच्छी कंसिस्टेंसी बना ले। कवर करके रख दें और उसको कुक करें। आफ्टर टेन मिनट्स बहुत अच्छा सा जब वो कुक हो जाएगा, सब्जियां गल चुकी होंगी, उसमें अपने ओट्स डाल दें। जो ओट्स हैं वो रेडी टू कुक ओट्स होने चाहिए ताकि आप उनको जब डालें और उसके साथ पानी के आप पकाएं तो वो बहुत अच्छी से सब्जियों के साथ कुक हो जाएं और आप उसको सर्व करें। एक बाउल जो आपका मिनिमम साइज़ का होता है आप उसका कंज्यूम कर सकते हैं। ये वेजिटेबल्स भी ले लेंगे आप, एकदम से एग भी ले लेंगे, प्रोटीन आपकी हो गई, वेजिटेबल्स आपके हो गए, आपके कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, आपने सब कुछ एक जो पावर पैक है वो ले लिया है मॉर्निंग में। इसके साथ आप चाय का कप, कॉफ़ी या अपनी ग्रीन टी, तीनों में से कुछ भी कंज्यूम कर सकते हैं। इसके अलावा हम सैंडविचेस का भी इस्तेमाल ब्रेकफास्ट में कर सकते हैं। ब्राउन ब्रेड के अंदर हम चिकन लगा सकते हैं, उसके साथ कैबेज और सब्जियां जो भी हमें पसंद हों वो यूज़ कर सकते हैं। हम उनका अलग से सालन या बॉईल करके उनको सैंडविच बहुत अच्छे तरह से बनाकर उसको सॉटे करें और उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं अपने ब्रेकफास्ट के ऑप्शन में। अब आपने जो अपना एक मिड मॉर्निंग स्नैक है वो 10 से साढ़े दस के दरमियान में ले लें। मिड मॉर्निंग स्नैक का क्या फ़ायदा होता है कि जो हम लंच लेते हैं हम उसमें एक्सेसिव ईटिंग नहीं करते। अब उसमें आप क्या लें, उसमें आप किसी भी फ्रूट का इस्तेमाल कर लें। फ्रूट का इस्तेमाल ये होगा कि एक हम इस डाइट प्लान में अपनी बॉडी में एक फ्रूट भी डाल लेंगे, हमारी फ्रूट की जो नीड होगी वो भी पूरी हो जाएगी और हम एक बड़ा अच्छा जो है ना वो लंच के लिए अपनी बॉडी को रेडी कर लेंगे। इसमें आप एक एप्पल ले सकते हैं, हाफ बनाना ले सकते हैं, एक पीच ले सकते हैं, आप पाँच से छः ग्रेप्स खा सकते हैं, आप दो तीन प्लम खा सकते हैं, पाँच से छः खुबानी खा सकते हैं, आप दो अखरोट का इस्तेमाल भी फ्रूट्स के साथ कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है आपके लंच की। लंच जो है वो आप तकरीबन बारह एक के दरमियान अपना लंच ले लें। लंच में आप एक मल्टीग्रेन रोटी लें और उसके साथ सालन और थोड़ी सी one to one to two tablespoons दही का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके साथ एक क्यूकम्बर का इस्तेमाल आप करेंगे। अब मल्टीग्रेन रोटी में आपकी मर्ज़ी के आटे आप शामिल कर सकते हैं। मल्टीग्रेन रोटी बनाने के लिए एक कप बेसन, ज्वार का आटा, जौ का आटा, उसके साथ मकई के आटे का इस्तेमाल भी अगर आप कर सकते हैं कि अगर वो आपको सूट करते हैं तो उसके साथ आप उसमें फ्लैक्स सीड्स डालें, कलौंजी का इस्तेमाल करें, उसके साथ ज़ीरा उसके अंदर डालें और थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर और पानी के साथ जिस तरह सिंपल आटा गूंदते हैं उसको गूंदें और आम रोटी बनाते हैं जिस तरह से उसी तरह से उसको बेल के बना लें और सालन के साथ कंज्यूम करें। ये एक बड़ा अच्छा एक बूस्ट देगा आपको और भूख भी नहीं लगने देगा। जितने भी एक्स्ट्रा आपकी बॉडी में फैट्स हैं उनको बॉडी से निकालने में बड़ी हेल्प करेगा। इस रोटी पे देसी घी का एक चम्मच आप लगा सकते हैं। देसी घी जो है वो मोस्ट हेल्दी घी में से एक घी है। मैं अपनी वीडियोस में अक्सर बताती रहती हूँ कि देसी घी का हमारी बॉडी पे कोई भी नुकसान नहीं है अगर हम उसको वन टू टू टीस्पून्स पूरे दिन में यूज़ करें तो। बजाय इसके कि वो हमें नुकसान दे, वो हमारी बॉडी के लिए बड़ा बेनिफिशियल है और हमारी बॉडी को एक हेल्दी न्यूट्रिशियस फीलिंग्स जो है वो देता है और बड़ा पावरफुल हमें रखता है। उसके बाद हमारी बारी आती है अब इवनिंग स्नैक की। इवनिंग स्नैक में आप एक कप चाय ले सकते हैं, ग्रीन टी ले सकते हैं, उसके साथ पांच बादाम, दो अखरोट, तीन रेजन्स का इस्तेमाल आप करें। उसके बाद बारी आती है हमारे डिनर की। अब डिनर हमारा जो है वो सिक्स टू सिक्स थर्टी के दरमियान मैक्सिमम हो जाना चाहिए। ये अब एक क्लोजिंग विंडो की तरफ हम जा रहे हैं, हैं जिसमें आप टर्मरिक दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्दी दूध जो कि गोल्ड मिल्क है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ आप एग सैलड ले सकते हैं। अब एग सैलड आप किस तरह से बना सकते हैं? तीन बॉइल्ड एग्स लें, एग की जो योक है उसको निकाल दें, सिर्फ एग वाइट्स का इस्तेमाल करें। उन तीन एग वाइट्स को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लें, उसके अंदर चॉप्ड टमाटो, चॉप्ड अनियन, उसके अंदर आप जो है वो काली मिर्च का, लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक का इस्तेमाल प्लीज़ अवॉइड करें। उसके साथ आप इसको जब मिक्स करेंगे तो ये एक बड़ा आपको अच्छा सूदिंग सा सैलड लगेगा। इसमें आप अपनी मर्ज़ी की अगर कोई और सब्ज़ी डालना चाहें तो कोई एक सब्ज़ी आप थोड़ी अमाउंट में डाल सकते हैं। अब इसमें ये सारी चीज़ें ही हेल्दी हैं, सिर्फ आपने अपने पोर्शन साइज़ का इसमें जो कंट्रोल है उसका ध्यान रखना है। और उसके साथ पोर्शन साइज़ का ध्यान रखने के साथ साथ इसके ऊपर एक लेमन स्क्वीज़ कर लें। लेमन एक अच्छा टेस्ट भी देगा और विटामिन सी भी देगा। विटामिन सी जो है वो हमारी स्किन को अच्छा बनाने के लिए बहुत हेल्पफुल होता है और हमें हेल्प करता है बॉडी को और हमें हेल्प करता है स्किन को अच्छा रखने में। रात को ऑलमोस्ट नाइन थर्टी के करीब अपनी हम नाइट ड्रिंक लेंगे और उसके बाद हम सोने की तरफ जाएंगे। नाइन थर्टी अपनी हमने आ, रात की ड्रिंक ली, दस बजे के करीब हम सो जाएंगे। रात के ड्रिंक में हम क्या लेंगे, हम दो कप पानी बॉईल करेंगे। जब वो अच्छा बॉईल हो जाए उसको चूल्हे से उतार लेंगे, उसमें सिनेमन स्टिक्स डालेंगे और उसको ऊपर से कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट बाद उसमें आप देखेंगे कि सिनेमन का जो कलर है वो पानी में आ चुका होगा। सिनेमन के जितने भी गुड ऑयल्स और एसेंशियल्स हैं वो हमारे पानी में आ चुके हैं। अब आप उस पानी को नीम गर्म ही कंज्यूम करें, ये हमारी बॉडी को कॉन्स्टिपेशन की तरफ नहीं जाने देगा, हमारी बॉडी को हेल्दी रखेगा और हमारे जो हम intermittent fasting की मेहनत कर रहे हैं हमारे weight loss में उसको हेल्प करेगा। और इस डाइट प्लान के साथ आप एक महीने में पाँच से छः किलो तक लूज़ कर सकते हैं, जो कि एक बहुत हेल्दी weight loss है और आपकी बॉडी को पता भी नहीं चलेगा और आप weight loss भी कर लेंगे। खुश रहें, हेल्दी रहें। Thank you so much.